बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
कमल नंदलाल की भविष्यवाणी मंगलवार 9 नवंबर। मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल और साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय। इसके साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी। पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन में बड़ा बदलाव लेकर आएगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करेंगे पंचांग के साथ में। तो दिन है मंगलवार का, तारीख है 9 नवंबर 2021, कार्तिक शुक्ल पंचमी पर चंद्रमा धनु राशि और पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा सात, शुभ रंग रहेगा सिलेटी, शुभ दिशा रहेगी ईशान यानी कि नॉर्थ ईस्ट। राहु काल रहेगा दोपहर को दो अड़तालीस से लेकर के शाम को चार बजकर नौ मिनट तक। रवि योग रहेगा शाम को पाँच बजे से लेकर अगले दिन सुबह छः चालीस तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह सात बजकर सोलह मिनट से लेकर आठ बजकर उनपचास मिनट तक। और विशेष क्या है, लाभ पंचमी है, सूर्य संहार है और स्कंद षष्ठी का पर्व है। और हमारा जो विशेष उपाय है वो लाभ पंचमी से ही है। एक सवाल आपसे, क्या जीवन से अशुभता दूर करना चाहते हैं, विघ्न दूर करना चाहते हैं, व्याधि और बाधाएं दूर करना चाहते हैं, तो उसके लिए राशिफल को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बात करते हैं अब राशिफल की, और सबसे पहले बात करेंगे राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, व्यापारिक समस्या जल्द दूर होगी, काम को पूरा करने में लगे रहेंगे, समय का सदुपयोग करें, खास कामों को पूरा करने का प्रयास करेंगे। शाम में यात्रा करने से बचें। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, वो ये कि शहद का सेवन करें। शुभ अंक आपके लिए साथ रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। बात करेंगे राशि नंबर दो वृष यानी कि टॉरस की। वृष राशि वालों, समय कष्टकारी रहेगा, आर्थिक निवेश से बचें, हर काम धैर्य से करें, अधूरे काम पूरे होंगे, धर्म कर्म में मन लगेगा, कारोबारी यात्रा के योग हैं, कामकाज की प्रशंसा होगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, लाल पेन से क्रीम लिखकर जला दें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। बात करेंगे तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की। मिथुन राशि वालों, समय का प्रबंधन करें, मित्र के साथ नए काम शुरू करने के योग हैं, खास लोगों से संपर्क होगा, मनचाहे काम पूरे होंगे, मनोबल में वृद्धि होगी, झूठ बोलने से बचें। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, वो ये कि तुलसी पर गूगल से धूप करें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों, कारोबारी सफलता मिलेगी, सामाजिक संबंधों से लाभ होगा, परिजनों की बातों से मन कुछ दुखी होगा, सरकारी कामकाज में सहयोग मिलेगा, शुभ काम पर खर्च होगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, जेब में मसूर के दाने रखें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो के। सिंह राशि वालों, निजी काम में समय बीतेगा, कामकाज में व्यस्त रहेंगे, कारोबार में सफलता मिलेगी, भाग्य का साथ मिलेगा, विदेश से शुभ समाचार मिलेगा, अध्यात्म में रुचि रहेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, लाल पेन से क्रीम लिखकर धार्मिक चित्र पर चढ़ाएं। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। बात करेंगे छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की। कन्या राशि वालों, धन लाभ के प्रयास सफल होंगे, कामकाज में परिजन सहयोग करेंगे, नए अनुबंध के योग हैं, संबंधों का लाभ मिलेगा, न्याय पक्ष ठीक रहेगा, ज़्यादा भावुक होने से बचें। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, तांबे के लोटे से तुलसी पर जल चढ़ाएं। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की। तुला राशि वालों, कारोबार में विस्तार के योग हैं, नई परियोजना से लाभ मिलेगा, परिजनों की बातों से कुछ आहत हो सकते हैं, दाम्पत्य संबंध मधुर रहेंगे, कारोबारी यात्रा लाभकारी रहने के योग हैं। छोटा सा उपाय जरूर करें, घर की दक्षिण दिशा में तांबे का बर्तन रखें। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। बात करेंगे आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों, काम का बोझ ज़्यादा रहेगा, योजना बनाकर काम करने से सफल रहेंगे, नए काम की शुरुआत से बचें, धैर्य से काम को करें, सतर्क रहें, वाद विवाद से दूरी बनाए रखें। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, जौ सिर से वार कर हरे पेड़ पर चढ़ाएं। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। बात करेंगे नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। धनु राशि वालों, सेहत पर ध्यान दें, समय अनुकूल है, महत्वपूर्ण काम को प्राथमिकता दें, गलत संगति से बचें, बड़ों का आदर करें, संतान से सुख मिलेगा, पारिवारिक रिश्ते मजबूत होंगे, मधुर होंगे। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, लाल पेन का इस्तेमाल करें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल आपके लिए। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की। मकर राशि वालों, सहकर्मियों का सहयोग ना मिलने से निराश रहेंगे, कामकाज में रुकावटें आएंगी, सामाजिक संबंध मजबूत होंगे, नए लोगों से मुलाकात होगी, कारोबारी यात्रा जो है वो सफल रहेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, पूजा घर में सौंफ के दाने चढ़ाएं। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बात करेंगे ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की। कुंभ राशि वालों, साझेदारी के कारोबार में तरक्की होगी, धन लाभ के योग हैं, नई प्रॉपर्टी खरीदने की योजना बनाएंगे, शुभ समाचार मिलेंगे, यात्रा सफल रहेगी, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, गेहूं के दाने कर्पूर से जला दें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बात करेंगे बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की। मीन राशि वालों, सावधान रहें, समय प्रतिकूल है, नए काम की शुरुआत में रुकावटें आएंगी, किसी से भावनात्मक रूप से जुड़ सकते हैं आप, पारिवारिक माहौल जो है वो खुशनुमा रहेगा, प्रेम जीवन अशांत रहेगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, दैनिक पूजा पाठ में चमेली के तेल का दीपक करें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल आपके लिए। तो दोस्तों, अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो जीवन से अशुभता को दूर भगाए। खास दिन, विशेष दिन, लक्ष्मी पंचमी का दिन।
और श्री पंचमी का दिन, ऐसे में क्या करें आप? देखिए, गणपति की उपासना करें। गणपति जो है जीवन से अशुभता को दूर करते हैं। बहुत खास दिन है जिस दिन भगवान शंकर, लक्ष्मी और गणपति के पूजन का विधान शास्त्र बताते हैं। ऐसे में क्या करें आप? दुर्वा ले लीजिए और दुर्वा पर सिंदूर लगाकर गणपति पर चढ़ाइए और एक विशेष मंत्र का जाप कीजिए, वो है ओम वक्रतुंडाय हुम। आश्वस्त कर रहा हूं आपको, जीवन से हर तरह की अशुभता निश्चित दूर होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें Astro Tak और अपने मित्र कमल नंदलाल को इजाज़त दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय।